नमस्कार, cgnews plus 24 में आपका स्वागत है। सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
हरियाणा में मायावती की भूमिका यूपी से कितनी अलग होगी, दिल्ली की भी है तैयारी। आकाश आनंद के हरियाणा में भी तेवर यूपी जैसे ही हैं, लेकिन निशाना थोड़ा अलग है। कहने को तो वे भी बीजेपी पर भी हमलावर हैं, लेकिन कांग्रेस की तुलना में थोड़ा कम। वैसे बातें तो बिल्कुल नहीं जिसके लिए मायावती ने आकाश आनंद को अपरिपक्व करार दिया था। वैसे आकाश आनंद कुछ ही दिन बेकार बैठे थे, डेढ़ महीने बाद ही उनको सारे सियासी खिलौने ससम्मान वापस भी मिल गए, उत्तराधिकार भी और बीएसपी के नेशनल कोऑर्डिनेटर का पद भी। भला हो भीम आर्मी वाले चंद्रशेखर आजाद का, जिनकी नगीना लोकसभा सीट से जीत ने जिनके राजनीतिक उभार के डर से मायावती ने ये कदम उठाया। आकाश आनंद की तरफ से चंद्रशेखर आजाद को एक मौन thank you तो बनता ही है। लड़कियों को लड़कों की ये बात पसंद नहीं। गर्लफ्रेंड और पढ़े दिल्ली मेट्रो में आया मां का कॉल, लड़की ने बोले ऐसे झूठ, हंस हंसकर लोटपोट हुए यात्री। हाल ही में आकाश आनंद को हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए बीएसपी के स्टार प्रचारकों की सूची में शामिल किया गया है, जिसमें मायावती और उनके पिता आनंद कुमार के ठीक बाद तीसरे पायदान पर उनका नाम दर्ज है। कांग्रेस के साथ साथ बीजेपी को भी निशाने पर लेते हुए आकाश आनंद कह रहे हैं कि दोनों मिलकर संविधान बदलने और लोगों को बेरोजगार रहने की मुहिम चला रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे को खलनायक की तरह पेश कर रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे भी कर्नाटक के दलित समाज से आते हैं। बीएसपी के युवा नेता राहुल गांधी को दलितों के प्रति गद्दार और मल्लिकार्जुन खड़गे को चापलूस बता रहे हैं। मायावती वाले अंदाज में भी बीएसपी संस्थापक कांशीराम को हवाला देते हुए आकाश आनंद समझाने की कोशिश करते हैं कि अनुसूचित जाति से होने के बावजूद मल्लिकार्जुन खड़गे जैसे नेता अपने ही लोगों को गुमराह करते हैं, जिनसे बचने की जरूरत है। चंद्रशेखर आजाद का नाम लेकर मायावती भी अपने समर्थकों को ऐसे ही समझाती हैं। कहते हैं अगर कांग्रेस अध्यक्ष खुद अनुसूचित जाति से होने के बावजूद बाबा साहेब के कामों को नजरअंदाज करते हैं तो कांग्रेस के लिए उनका क्या मतलब। आकाश आनंद की बात पर भीड़ की प्रतिक्रिया होती है चमचा। राहुल गांधी को अमेरिका यात्रा के दौरान आरक्षण पर उनके बयान का तेजस्वी यादव जैसे नेताओं ने तो सपोर्ट किया था, लेकिन मायावती ने नाराजगी जताई थी।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए cgnews plus 24।